हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? मैं हूं प्रीति। सो गाइस, आ गया है मेरा एक और पार्सल। एक्चुअली गाइस, मुझे कॉलेज टाइम से ही आँखों में जो है kajal मोटा मोटा <laughs> लगाने का बड़ा वो था, क्रेज़ था, तो मैं लगाती थी एंड liner भी लगाती थी। तो मुझे अभी तक वही बहुत थोड़ा सा अच्छा लगता है, तो मैं काफ़ी सारे kajal वगैरह, eyelinner वगैरह यूज़ करती हूँ। तो वो मैं आपके साथ बताना चाहती हूँ कि मैं कौन सा eyelinner लगाती हूँ एंड जो eyelinner मैंने एक और परचेज़ किया है तो मैं उसकी अनबॉक्सिंग भी आपके साथ करने वाली हूँ। सो, मेरा kajal है एक ये, तो ये जो पेंसिल वाला kajal जो होता है वो है सेम, ये इस तरह से कुछ खुलता है, इस तरह से ये बंद होता है एंड जो ये kajal है वो इस तरह से, एंड आपको liner की तरह भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं, मेकअप में इसको यूज़ कर सकते हैं। तो मोस्टली अगर गर्ल्स वगैरह अगर आप लगाते हो तो आप इसको इजीली बैग में कैरी कर सकते हो एंड अपने जैसे भी आपको यूज़ करना वो कर सकते हो, वो इस तरह से होता है। एंड और डेली में मैं लगाती हूँ ये laxme का है eyelinner, ये वाटर रेडियंस है एंड ये बहुत ही मुझे पर्सनली बहुत पसंद है। ये laxme की जो है kajal, ये ये जो liner है ये मुझे बहुत पसंद है। ये कुछ इस तरह से है। सो गाइस, इसकी जो लगाने का तरीका है वो बहुत ही इजी है। इस तरह से ये जो है ये पतली सी एक नील पेंट टाइप में होती है, लेकिन जो नील ब्रश, नील पेंट का ब्रश होता है वो थोड़ा सा वैसा होता है। ये इसकी जो, जो पतले आगे से जो होता है ना, बिल्कुल पतला होता है। तो आप इस तरह से मैं ये देखिए, देख पा रहे हैं, ये जो मैंने लगाया है ये आप देख पा रहे हैं, ये काफ़ी अच्छा है। एंड मेकअप वेकअप के लिए आप डेली में लगा रहे हो तो आपकी आंखों में से आई लैशेज किसी किसी के झड़ने लगते हैं, आंखों के नीचे बड़ी दिक्कत सी होती है, इससे बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होगी, ये एकदम परफेक्ट है। एंड मैंने एक और मंगाया है, ये मेरा आज ही आया है, तो ये है, ये है blueheaven का। ये अगेन मैंने पर्पल से पर्पल डॉट कॉम से परचेज़ किया है गाइस। एंड इसको जो मार्केट प्राइस है वो हम देखें तो ये है वन सिक्सटी रुपीज़। इसकी जो मार्केट प्राइस है गाइस वो है वन हंड्रेड सिक्सटी रुपीज़। ये blueheaven का है इंटेंस eyelinner इजी स्केच। तो मैं इसको ओपन करने से पहले एक बार इसका जो रेट है मैंने जो पर्पल डॉट कॉम से परचेज़ किया है तो वो आपके साथ पहले मेंशन कर देती हूँ गाइस। मैंने मार्क करके रखा था, ये है blueheaven intense eyeliner. तो ये है मुझे मिला है वन हंड्रेड फोर रुपीज़ का। तो इसकी जो मार्केट प्राइस है वो है वन सिक्सटी एंड मुझे मिला है वन हंड्रेड फोर का, तो मुझे काफ़ी डिस्काउंट मिल गया है इसमें। तो चलिए मैं इसको ओपन करके देख लेती हूँ ये कैसा है। वैसे इसमें लिखा हुआ है कि ये waterproof है, लाइट वेटेड है एंड जो इसकी फिनिश आती है वो काफ़ी अच्छी आएगी। And I really don't know किस टाइप का है, तो मैं इसको ओपन कर लेती हूँ। सो गाइस, कुछ पेंसिल टाइप में ही होगा ये। ये मैंने इसको यहाँ से ओपन कर लिया है।
सो, ये कुछ इस तरह से है। ये सारे डिटेल्स इसमें दी हुई हैं। अगर आपको परचेज़ करना है तो मैं इसका जो लिंक है, मैंने purple डॉट कॉम से इसको परचेज़ किया है, मैं इसका जो लिंक है वो अपने डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दूंगी गाइज। तो मैं चलो इसको ओपन करके देख लेती हूँ। एक तो ये ब्लैक कलर का थोड़ा शाइनी शाइनी सा न्यू चीज़ होती है, थोड़ा सा अच्छा लगता है, थोड़ा सा अट्रैक्टिव लगता है। चलिए, blueheaven जो कंपनी है वो भी काफ़ी अच्छी है एंड काफ़ी पुरानी है गाइस। सो ये मैंने जो kajal लगाया था ये वाला है एंड जो ये वाला ये जो मैंने laxme का मंगाया था ये वो है। एंड ये देखिए, ये इजीली आप लगा सकते हो। इसको थोड़ा सा गीला है, गिरने का डर है, बट इजीली ये आप बहुत इजीली लगा सकते हो। कोई भी शेप आप देना चाहो अपने आँखों को, जो भी है, ये इजीली आप इसको लगा सकते हो गाइस। सो चलिए, ये है कुछ आपकी आंखों के लिए kajal का रूप है। एंड ये आप eye liner हैं, आप आइज़ में डेली गर्ल्स लगाती ही हैं, मोस्टली लगाती हैं एंड पार्टी वगैरह में लगाती हैं। अगर आपको थोड़े से भी यूज़फुल लगे हों तो आप परचेज़ कर सकते हैं, नहीं भी लगे तो प्लीज़ अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरे साथ जुड़े रहिए एंड मेरे चैनल को Subscribe कीजिए एंड मेरी वीडियो को Like कीजिए। मैं हूँ प्रीति एंड मिलती हूँ अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Okay then, bye bye guys. थोड़ा सा ये और ऐड करना चाहूँगी, जैसे मैंने अभी ये liner लगाया था, ये वाला, इस तरह से मैंने ये liner लगाया था। ये देखिए, ये जो blueheaven का liner है, ठीक है। एंड ये जो मैंने लगाया था ये laxme का liner है, ये वाला। एंड ये वाला kajal मैंने अभी मैंने इसको करके देखा तो मैंने सोचा मैं आपके साथ ऐड कर एक बार ये चीज़ और शेयर कर दूँ। ये वाला kajal आप liner का भी यूज़ कर सकते हो और kajal का भी यूज़ कर सकते हो। तो ये मैंने लगाया। तो गाइस अभी जैसे एकदम से सूख चुका है तो मैंने क्या किया, जैसे कि ये वाला है तो मैंने पहले इसको रब किया, तो ये देखिए मैंने इसको रब किया तो ये देखिए ये एकदम फैल सा चुका है, सी फैल चुका है। एंड जो laxme वाला है मैंने उसको भी किया गाइस, वो वहीं की वहीं टिका हुआ है। एंड जो ऊपर की लाइंस हैं ये हैं हमारे blueheaven की जो आई पेंसिल है, eye liner पेंसिल है, तो ये eye liner की है blueheaven वाले की। अब देखिए मैंने इसको रब किया, मैं खूब ज़ोर ज़ोर से, खूब ज़ोर ज़ोर से रब कर रब कर रही हूँ, बिल्कुल भी इधर का उधर हुआ ही नहीं ये तो। एंड देखिए अब ये मोटी वाली है ना, मैं उसको भी एक बार कर कर देख लेती हूँ। मैंने किया है इसलिए मुझे थोड़ा सा लगा कि मुझे आपके साथ ये शेयर करना चाहिए, इसलिए मैं देखिए गाइज, ये देखिए, ये देखिए मैं ज़ोर ज़ोर से, काफ़ी ज़ोर ज़ोर से कर रही हूँ गाइज, तो ये नहीं रिमूव हो रहा। <laughs> दैट इसका मतलब कि ये जो है वो आप लगाएं तो आपका ये कम से कम 12 से 13 घंटे जब तक आप इसको वॉश नहीं करेंगे ये रहेगा आपका अच्छे से। अगर आप मेकअप वगैरह यूज़ करते हो तो ये आप ना ही यूज़ करो ज़्यादा बेटर रहेगा। laxme का ये काफ़ी अच्छा है। एंड ये मैंने blueheaven का मंगाया गाइज, ये भी बहुत अच्छा है, बिल्कुल भी रिमूव नहीं हुआ। ये आपका परमानेंट टाइप में टैटू होता है ना, ये ये कुछ इस तरह से हो गया है, ये निकल नहीं रहा। बट मैं इसको वॉश करूँगी तो डेफिनेटली ये जाएगा। बट आपका मेकअप जैसे धुल जाता है, waterproof है ये, धुल जाता है, निकल जाता है, तो वो चीज़ नहीं है। अगर बात ही है waterproof की तो हम वो भी इसका टेस्ट कर लेते हैं, waterproof रहता है कि नहीं रहता है। तो जैसे कि मैंने मंगाए थे अपने blueheaven के, जो मैंने गुलाब जल मंगाया था, मैं इस पर स्प्रे कर कर एक बार देख लेती हूँ कि ये waterproof है या नहीं। ये देखिए गाइस, फैला नहीं है गाइस, बिल्कुल भी नहीं फैला है ये। वैसे अगर मैं इसको ऐसे ऐसे कर रही हूँ ना तो मुझे हल्का सा कलर आ रहा है, वैसे ये बिल्कुल भी नहीं फैला है, वैसे कि वैसे ही ये बना हुआ है। सो चलिए, मेरे हिसाब से अगर वोटिंग की जाए तो इसको तो मैं ज़ीरो ही दूंगी इस, इस मामले में। ये मेकअप में काम नहीं आता, हमारा फेस कहीं जा रहे हैं पार्टी वार्टी में, थोड़ी देर में हाथ वाथ लगा तो ये ख़राब हो जाएगा। बट ये जो laxme का है, ये जो blueheaven का eye liner है पेन वाला, ये एकदम टिकाऊ है। इनको मैं बोलती हूँ, इनको मैं अगर मार्क्स दूंगी तो 100 आउट ऑफ 100 दूंगी। सो चलिए मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। मैं हूँ प्रीति, बाय बाय।